नमस्कार दोस्तो बैट और बॉल बड़ी चैनल में आपका स्वागत है आजम बात करेंगे आधूनिक क्रिकेट के परमुक बल्ले बाजो में से एक रोई शर्मा ने अपने करियर में कई यादगार पल देखे हैं और मुझे खुशी है कि आप हमारे साथ हैं गाइद चैनल प के खिलाफ 173 गेंदो पर 264 रन बनाकर एक दिविसी एंतर राष्ट्रिय वंडे मैच में सवच्चम व्यक्तिगत स्कोर का विश्व रिकॉर्ड बनाया वंडे में तीन दोहरे शतक रोई वंडे में तीन दोहरे शतक लगाने वाले एक मात्र खिलाडी हैं 209 रन बेनाम उस्तेलिय दोहजार तेरा 264 बेनाम श्रीलंका दोहजार चोड़ा 208 बेनाम श्रीलंका दोहजार सत्रा एक ही विश्व कप में पाँच शतक आईसीसी क्रिकेट विश्व कप 2019 रोईत ने टूर्नमेंट में पाँच शतक लगाए जो किसी भी खिलाडी द्वार एक ही विश्व कप में बनाए गए सबसे जादा शतक हैं जिससे भारत सेमी फाइनल में पहुँच गया पहला T20 शतक 106 रन दक्षिन अफ्रिका 2007 रोईत ने 2007 में उद्घाटन ICC विश्व 20 में अपना पहला T20 शतक बनाया जिससे खेल के सबसे छोटे परूप में उनकी शमता का पता चला मुंबई इंडियन्स के साथ कप्तानी की सफलता उनके लिडर्शिप में मुंबई इंडियन्स ने 5 बार 2013, 2015, 2017, 2019, 2020 इंडियन प्रिमियम लीक जीती है जिससे वह IPL इतिहास के सबसे सफल कप्तानों में से एक बन गए हैं टेस्ट सफलता पहला टेस्ट दोहरा शतक रोईत ने अक्टूबर 2019 में दक्षिन अफरीका के खिलाफ अपना पहला टेस्ट दोहरा शतक 212 रन बनाए जिससे लंबे परूप में श्रेशक्रम के बल्ले बाजो के रूप में उनकी इस्थिती मजबूत हुई टेस्ट ओपनर के रूप में अपने पहले मैच के दोहरे शतक 2019 में टेस्ट क्रिकेट में पहली बार ओपनिंग करते हुए उन्होंने दक्षिन अफरीका के खिलाफ 176 और 127 रन बनाए सयुक्त रूप से सबसे तेज T20 शतक श्रीलंका के खिलाफ 35 गेंदोप में शतक 2017 रोईत ने T20 अंतराश्ट्रे मैचों में सबसे तेज शतक के रिकॉर्ड की बराबरी की उन्होंने यह उपलब्धी सिर्फ 35 गेंदोप में हासिल की एशिय कप में लगातार अच्छा परदशन रोईत ने कई एशिय कप टूर्नमिंट में एहम खिलाडी के रहे हैं जिन्होंने भारत की सफलता में एहम योगदान दिया है आईपील फाइनल में यादगार पारी रोईत ने आईपील में फाइनल में कई एहम पारियां खेली हैं जिसमें 2015 फाइनल में मैच जीतने वाली 50 रन की पारी और 2019 फाइनल में कप्तान के तौर पर 68 रन की पारी शामिल है दोनों ने मुंबई इंडियन्स की जीत में एहम योगदान दिया है औस्टेलिया में एतिहासिक टेस्ट सीरीज जीत अलाकि वेक्तिगत परदशन बहुत बढ़िया नहीं था लेकिन रोहित उस भारतिय टीम का हिस्सा थे जिसने 2018-19 में औस्टेलिया में एतिहासिक टेस्ट स उत्क्रिष्ट को उजागर करते हैं जो उन्होंने अपनी PD के सबसे परसिद क्रिकेटरों में से एक बनते हैं गाइस वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करने चैनल को सब्सक्राइब करना एं थैंक्स फॉर वाचिंग मैं वीडियो